Hello everyone, welcome to Quant Study. इस वीडियो में मैं बात करूंगी एक नोटिस के बारे में जिसमें जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट ने कुछ गाइडलाइंस इशू की हैं regarding vacancies that are already referred और advertised under the J and K special recruitment rules 2015। जो भी ये वैकेंसीज ऑलरेडी रेफर या एडवर्टाइज कर दी गई हैं under J and K special recruitment rules, उसके रिगार्डिंग गैड ने कुछ गाइडलाइंस इशू की है। इस वीडियो में हम उसी नोटिस को देखेंगे। उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट time आए हैं तो रेगुलर जॉब अपडेट्स और प्रिपरेशन के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट ऐप पे जाएंगे, वहाँ पे आपको डिफरेंट सब्जेक्ट्स की प्लेलिस्ट बनी हुई मिल जाएंगी, जहाँ से आप अपने एग्ज़ाम प्रिपरेशन कर सकते हैं। सबसे पहले इसको हम समझते हैं, इसमें क्या लिखा है। अगर आप देखें, यहाँ पे कुछ ऑर्डर दिया गया है कि रिक्रूटिंग एजेंसीज़ या अपॉइंटिंग अथॉरिटीज़ को in respect of vacancies already referred और एडवर्टाइज्ड, ठीक है, ये जो भी एडवर्टाइज़ की गई हैं इनके रिगार्डिंग कुछ एक्शन लेना है जो कि इस नोटिस में डिफाइन किया गया है। तो इसकी डिटेल्स देख लेते हैं। यहाँ पे लिखा है कि उस केस में जहाँ पे सिर्फ रेफरल्स दिए गए हैं SSB या पीएससी को, या फिर सिर्फ एडवर्टीजमेंट इशू की गई है और अभी रिटन टेस्ट नहीं हुआ है, ठीक है, अगर सिर्फ आपका रेफरल या एडवर्टाइज की गई है वैकेंसीज, तो फिर क्या एक्शन लेना चाहिए। रिक्रूटिंग एजेंसीज के लिए ये नोटिस है। Recruiting agencies shall withdraw the advertisement. सिर्फ इतना पढ़ के हमें ऐसे पैनिक नहीं हो जाना है कि ये शायद हमारी वैकेंसीज ही विड्रॉ हो गई हैं, ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे लिखा गया है कि पहले वो एडवर्टीजमेंट जो दे दी गई है उसको विड्रॉ करके आप गैड को दोबारा से ये जो वैकेंसीज है रेफ़र कीजिए कुछ चेंजेस के साथ जो कि होने चाहिए in accordance to the new जो ये रूल्स आए हैं, J and K probationer condition of service pay and allowances and fixation of tenure rules. ये जो नए रूल्स एप्लीकेबल हैं, उन्होंने बोला जो ऑलरेडी वैकेंसीज आपने एडवर्टाइज़ की हैं या रेफ़र की हैं उनको वापस लेके रिवाइज़ कीजिए और ये नए रूल्स के अकॉर्डिंग दोबारा से एडवर्टाइज़ करें। वो कम्प्लीटली विड्रॉ नहीं हुई है, वो विड्रॉ करके उसको नए रूल्स के साथ वो दोबारा से एडवर्टाइज़ की जाएंगी। अब साथ ही देख लेते हैं उस केस में जहाँ पे रिटन टेस्ट हो चुका है, ठीक है, अगर आपका रिटन टेस्ट हो गया है और इंटरव्यू अभी नहीं हुआ, या फिर उस केस में जहाँ पे इंटरव्यू हो गया लेकिन आपका अभी रिजल्ट जो है वो डिक्लेयर नहीं हुआ, इन दो केसेस में आपका क्या होगा, recruiting agencies shall issue an addendum. इसका मतलब है जो उन्होंने ऑलरेडी एडवर्टीजमेंट दे दी थी नोटिफिकेशन, उसके साथ एक एडिशनल नोटिफिकेशन आपकी आ जाएगी जिसमें ये लिखा गया होगा कि ये रिक्रूटमेंट आपकी J and K probationer 2020 जो ये नए रूल्स हैं उसके अकॉर्डेंस में होने वाली है। अब देखते हैं उन केसेस में जहाँ पे सिलेक्शन भी कंक्लूड हो चुकी है, प्रोसेस कंप्लीट हो गया है, लेकिन कोई अपॉइंटमेंट ऑर्डर जो है वो अभी इशू नहीं हुआ। ऐसे केसेस में अपॉइंटिंग अथॉरिटी को जो ऑर्डर इशू करना है वो as per the new rules जो हैं आपके उसके अकॉर्डिंग होगा। इस नोटिस में ऐसा भी कुछ घबराने वाली बात इतनी नहीं है, जो भी कैंडिडेट्स हैं वो पूछ रहे थे, तो इसमें हम यही बोलना चाहेंगे कि मेन जो था आपका वो यही था कि जहाँ पे अभी सिर्फ एडवर्टाइज़ की गई है या रेफ़र की गई है पोस्ट, वहाँ पर वो विड्रॉ की जाएंगी और नए जो रूल्स हैं आपके उसके अकॉर्डिंग री एडवर्टाइज़ की जाएंगी, दोबारा से वो एडवर्टाइज़ की जाएंगी। सो जैसा कि हम Quant Study में यही सजेशन देते हैं सबको कि आप अपनी प्रिपरेशन पे फोकस कीजिए। ये जो सब चीज़ें हैं, जो नोटिस आ रहा है, ये हमारे हाथ में नहीं है, बट हमारी प्रिपरेशन जो है वो हमारे हाथ में है, तो हम उस पर फोकस कर सकते हैं, वो हमारे कंट्रोल में है। तो हम तो यही कर सकते हैं कि हम अपनी प्रिपरेशन पूरी रखें। So that's all I wanted to say, and I wish all of you all the very best and take care.